Hello guys, welcome to CAREER MEDIA once again. My name is Gulshan Jha. Friends, आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है Correction Window। Application form में अलग-अलग फील्ड्स होते हैं। उन फील्ड्स को भरने के दौरान यदि आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है और आप उसे करेक्ट करना चाहते हो तो ये मौका, ये Correction Window जो है वो कब ओपन होगी उसके बारे में बात करेंगे। साथ में Correction Window ओपन होने के बाद क्या हम application form के सभी फील्ड्स को एडिट कर सकते हैं या करेक्ट कर सकते हैं, या कुछ लिमिटेड फील्ड्स हैं जिन्हें हम करेक्ट कर सकते हैं, इसके बारे में जानेंगे। और अगर वो लिमिटेड फील्ड्स हैं तो फिर वो लिमिटेड फील्ड्स कौन-कौन से, कौन-कौन से हैं जिन्हें हम एडिट विंडो ओपन होने के बाद करेक्ट कर सकते हैं, और कौन-कौन से ऐसे, अ, फील्ड्स हैं जिन्हें हम करेक्ट नहीं कर सकते हैं। Correction Window ओपन होने के दौरान अगर हम Correction Window का यूज करते हैं और अपनी फील्ड, किसी फील्ड को करेक्ट करने के लिए, तो क्या हमें कोई चार्जेस पे करने होंगे, क्या हम टेस्ट सिटी या Test Centre को एडिट करके चेंज कर सकते हैं? इस तरीके के सारे क्वेश्चन के जो आंसर्स हैं वो आपको इस वीडियो में मिल जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। As I told you, Correction Window होती क्या है? एक टाइमलाइन, एक टाइम पीरियड जो एनबीई की तरफ से स्टूडेंट्स को दी जाती है after application form filling timeline. Application form fill up के बाद एक टाइमलाइन आपको एनबीई की तरफ से दी जाती है कि यदि आपके थ्रू application form फिलअप करने के दौरान कोई मिस्टेक हुई है, कुछ गलती हुई है, तो आप उसे उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड, जो Correction Window की टाइम पीरियड है, उस टाइम पीरियड में आप उसे करेक्ट कर सकते हो। ये जो टाइमलाइन दी गई है एनबीई की तरफ से, ये 10th of May to 16th of May दी गई है। दैट इज कि जो Correction Window या एडिट विंडो है वो that is actually going to open from 10th of May to 16th of May. इस टाइम पीरियड के बीच में जो Correction Window है वो ओपन होगी और आपके दौरान अगर कोई मिस्टेक हुई है application form में तो आप उसे करेक्ट कर सकते हो। नाउ जो सबसे बड़ी क्वेश्चन उठती है वो ये कि is it possible to edit all the fields of the application form? क्या ये पॉसिबल है? नहीं, ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। There are limited fields which you can edit, whereas some fields are still there which you can not edit. जो आपने एक बार फिल कर दिया उसे आप एडिट नहीं कर सकते हो, मगर कुछ कुछ फील्ड्स ऐसे हैं जो आप, जिसे आप एडिट कर सकते हो अगर आपके थ्रू उस, उन, उन फील्ड्स में कुछ मिस्टेक हुई है। तो जान लेते हैं सबसे पहले कि कौन-कौन से वो फील्ड हैं जिन्हें हम एडिट कर सकते हैं। For example academic details, academic details से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपने फिल की है और उसमें कुछ मिस्टेक हुई है तो उसे आप, अ, रेक्टिफाई कर सकते हो, करेक्ट कर सकते हो। Candidate की address, कॉरेस्पॉन्डिंग address और परमानेंट address, ये दो address पूछी जाती है फॉर्म में। अगर इनमें कुछ मिस्टेक हुई है तो उसे आप करेक्ट कर सकते हो। Candidate religion, अगर आपकी religion में कुछ मिस्टेक हुई है, कुछ गलत, अ, फिल हो गया तो आप अपने religion को, अ, करेक्ट कर सकते हो। कैटेगरी ऑफ candidate, अगर candidate की कैटेगरी में कुछ, ऐसा मिस्टेक हो गया है, जैसे general category, OBC, SC, ST categories जो होती हैं, इनमें अगर कुछ मिस्टेक हुई तो उसे आप करेक्ट कर सकते हो। gender को आप करेक्ट कर सकते हो, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है। EWS status को अगर आपको करेक्ट करना है तो आप EWS status को करेक्ट कर सकते हो। PWD status को, फिजिकली हैंडीकैप्ड जो जिनके लिए स्टेटस होती है, वो PWD status को अगर आप करेक्ट करना चाहो, अगर आपसे मिस्टेक हुई तो वो आप करेक्ट कर सकते हो। At the same time images, जो डॉक्यूमेंट्स आपसे अपलोड करने को कहे गए थे, डॉक्यूमेंट्स में इमेजेस आपको अपलोड करने के लिए कहे गए थे, जैसे कि थंब इंप्रेशन हो गई या फिर फोटोग्राफ हो गया, सिग्नेचर हो गया, या फिर आपसे पूछी जाएगी कि आपकी जो एमबीबीएस की काउंसिल, मेडिकल काउंसिल रजिस्ट्रेशन है वो अपलोड करने में अगर आपसे कुछ गलती हुई है तो उन्हें भी आप करेक्ट कर सकते हो। हालांकि इमेजेस के लिए अलग से जो Correction Window है वो भी ओपन होती है, बट इस एडिट विंडो में जो टेंथ ऑफ मई से लेकर के सिक्सटीन्थ ऑफ मई तक ओपन रहेगी, उसमें आप इमेजेस भी अपलोड रेक्टिफाई कर सकते हो और करेक्ट कर सकते हो। नाउ ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होती है कि कौन-कौन से ऐसे फील्ड हैं जिन्हें हम एडिट नहीं कर सकते हैं। सो, ये इस बात को ध्यान में रखना जरूरी है, जैसे कि नेम ऑफ द candidate, अगर candidate के नेम में कुछ मिस्टेक हुई है, कुछ स्पेलिंग मिस्टेक हुई है, या फिर शॉर्ट नेम लिखने के शॉर्ट नेम आपने लिख दिया है इन स्पाइट ऑफ आपको जो फुल नेम लिखनी थी, या आपके डॉक्यूमेंट से जो नेम मैच कर रही है वो एग्जैक्ट आपने नहीं लिखा है, तो फिर वो वो नेम को आप नेम के candidate के नेम को आप चेंज नहीं कर सकते, आप candidate के email id को चेंज नहीं कर सकते, date of birth को चेंज नहीं कर सकते, mobile number को चेंज नहीं कर सकते, Exam Centre को भी आप चेंज नहीं कर सकते। अगर आपने एक बार Exam Centre सिलेक्ट कर लिया, उसको सबमिट कर दिया, तो आप उसे चेंज नहीं कर सकते, और Nationality को भी आप चेंज नहीं कर सकते, करेक्ट नहीं कर सकते। सो ये कुछ फील्ड हैं जिसे which can not be change, जिसे आप करेक्ट नहीं कर सकते। Now as I told you कि टाइमलाइन ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है कि टेंथ ऑफ मई से सिक्सटीन्थ ऑफ मई रहेगी। सबसे बड़ी क्वेश्चन उठती है कि क्या हम अगर Correction Window का यूज करते हैं अपने किसी फील्ड को करेक्ट करने के लिए तो हमें किसी प्रकार के चार्जेस भी देने पड़ेंगे। यूजुअली इस तरीके की कोई चार्जेस नहीं होते हैं, बट कंडीशंस अप्लाई। कंडीशंस क्या है कि अगर gender में, कैटेगरी में, PWD status में या EWS status को चेंज करने आ, आ, की जाती है तो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस लग सकते हैं। कैसे लग सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल मिस्टेकनली आपने जो अपनी कैटेगरी है वो एससी या एसटी डाल दी है। अब एससी या एसटी के जो application form रजिस्ट्रेशन चार्जेस जो है वो 2500 है। अब आप उसको उसको जनरल करना है, हो सकता है आपके पास सर्टिफिकेट ना हो एससी एसटी की, इस वजह से आप उसको जनरल करना चाहते हो। तो अब जब आप जनरल करोगे तो जनरल के एप्लीकेशन चार्जेस जो है वो 3500 है, तो ये 1000 का जो डिफरेंस है ये आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा और that will be paid in the form of DD जो एनबीईएमएस के नाम पे जाएगी दिल्ली।
राइट। तो इस तरीके के चार्जेस जो हैं वो आपको लग सकते हैं। PWD status में आपने यस कर दिया है, फॉर एग्जांपल PWD status में आपने यस कर दिया है, आपको बाद में रियलाइज होती है कि PWD status तो है वो फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन के लिए है और आप जो हो वो फिजिकली हैंडीकैप्ड नहीं हो, तो आपको उसको अब करेक्ट करना होगा। अब PWD status के लिए अगेन जो चार्जेस है वो 2500 है, आप उसको आपने उसको यस किया था इसलिए आपको 2500 लग रहे थे, बट अब आप उसको नो कर रहे हो तो आपको हो सकता है 3500 रुपीज वापस से लगेंगे। तो ये जो रिमेनिंग अमाउंट है वो अमाउंट आपको पे करनी होगी। हालांकि इसके अलावा जो एक्स्ट्रा चार्जेस हैं, जो एक्सटर्नल चार्जेस हैं, वो चार्जेस जो है वो एप्लीकेबल नहीं होते हैं, एक्स्ट्रा चार्जेस आपको बिल्कुल भी नहीं लगेंगे। ना एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी उठती है कि कितनी बार हम Correction Window को यूज कर सकते हैं और कितनी बार हम अपने जो application form है उसे एडिट कर सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं। यूजुअली ये जो फैसिलिटी होती है वो एक ही बार प्रोवाइड की जाती है डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। बट एक बार अगर आपने अपने Correction Window को यूज कर लिया, एडिट कर दिया, तो फिर आप उसको वेरीफाई करके ही सबमिट करो, क्योंकि हो सकता है आपको सेकंड टाइम जो है वो चांस नहीं दी जाएगी, राइट। एक क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टूडेंट के मन में ये भी है कि क्या हम Exam City या Exam Centre को चेंज कर सकते हैं? तो नहीं, वो आप चेंज नहीं कर सकते हो। अगर आपने सबमिट कर दिया तो जो आपने Exam Centre फर्स्ट टाइम पहली बार में आपने सिलेक्ट किया है, ज्यादातर चांसेस हैं कि आपको वो या उसके आसपास के जो एरिया में सेंटर्स हैं वो आपको मिले। अब एक बार जो है वो सीरीज ऑफ इवेंट्स को देख लेते हैं कि क्या-क्या वो सीरीज ऑफ इवेंट्स हैं। As we all know, sixteenth of April से application form स्टार्ट हुई है। लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन कब है? सिक्स्थ ऑफ मे है। उसके बाद फिर एडिट विंडो ओपन होगी। एडिट विंडो कब से ओपन होगी? 10th मई से 16th मई आपकी एडिट विंडो ओपन होगी, जिसमें आप इन फील्ड्स को जो मैंने आपको बताया उन फील्ड्स को आप करेक्ट कर सकते हो। उसके बाद फिर एक, अ, NEET PG pre final correction window open होगी अपलोडेड इमेजेस के लिए। अपलोडेड इमेजेस के लिए अलग से Correction Window भी ओपन होती है। तो अब अपलोडेड इमेजेस के लिए NEET PG की प्री फाइनल करेक्शन, फाइनल से फाइनल Correction Window से पहले एक बार, अ, अ, प्री फाइनल Correction Window ओपन होगी, फिर एक बार फाइनल Correction Window ओपन होगी। तो प्री फाइनल Correction Window जो ओपन होगी, जिसमें आप अपने सिग्नेचर में अगर कुछ ऐसा, अ, अ, आपको अपलोड करना है, उसमें कुछ करेक्शन करनी है, या फिर आपको, अ, जो फोटोग्राफ्स है उसमें करेक्शन करनी है, उसमें कुछ किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आई है या सिग्नेचर में आई है, थंब इंप्रेशन में आई है, तो वो जो डेट है वो 28 मई से 3 जून तक ओपन रहेगी। और उसके बाद फिर से एक बार मौका दिया जाएगा जब आप, अ, इमेजेस को वापस से करेक्ट कर सकते हो, जिसे हम फाइनल, अ, एडिट विंडो कहेंगे। और वो final, uh, edit window for uploaded images की जो है वो सेवन्थ ऑफ मे से लेकर के टेंथ ऑफ मे तक ओपन रहेगी। फिर आपकी admit card, NEET PG admit card, अ, पब्लिश होगी, और वो जो एडमिट कार्ड पब्लिश होगी वो एटीन्थ ऑफ, जून को पब्लिश होगी। Now NEET PG exam के बारे में हमें पता है कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को कंडक्ट हो रही है और जो हमारी रिजल्ट है NEET PG 2024 के लिए वो फिफ्टींथ ऑफ जुलाई को पब्लिश होगी। एंड then उसके बाद काउंसलिंग स्टार्ट होगी, जिसमें हमें अटेंड करके बेस्ट टू बेस्ट कॉलेज के लिए अप्रोच रखना है और जिससे कि हमें बेस्ट टू बेस्ट ब्रांच और बेस्ट टू बेस्ट कॉलेज मिल सके। तो गाइज आई होप कि चीज़ें आपके सामने बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी कि, कि कब आप एडिट विंडो का इस्तेमाल कर सकते हो, कौन-कौन से फील्ड को एडिट कर सकते हो। अगर जो एडिटेबल फील्ड्स हैं उनमें से आप में आपके Application form में कुछ मिस्टेक हुई है तो आप उसे बिल्कुल जब एडिट विंडो ओपन होती है तो आप कर सकते हो। बाकी नेम में या फिर जो नॉन एडिटेबल फील्ड है उनमें कुछ मिस्टेक हुई, जैसे candidate का नेम हो गया, फादर्स नेम हो गया, या फिर जो, जो भी फील्ड्स हैं उसमें अगर कुछ प्रॉब्लम आई है तो आई वुड सजेस्ट यू कि आप एक सिंपल एफिडेविट बना लो जिसमें ये मेंशन होना चाहिए कि ये जो नेम है Application form में जो हमने नेम फिल किया है ये पर्सन प्लस जो डॉक्यूमेंट में नेम है वो पर्सन दोनों सेम पर्सन है। ये आप एक एफिडेविट बना करके अपने पास रख लोगे तो वो आपके फ्यूचर रेफरेंस में ज्यादा काम आएगी। That's all for today guys. कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। एट द सेम टाइम जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप उस लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और हमारा NEET PG के लिए जो ब्लॉग है वो है W W W dot CAREER MEDIA dot in, जिस पे आप जा करके सभी स्टेट्स की NEET PG की जितनी भी ब्लॉग्स हैं वो सारी रीड आउट कर सकते हो, देख सकते हो। उसमें कट ऑफ्स वगैरह भी दी गई हैं, काउंसलिंग प्रोसेसेस भी अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन की गई है। और साथ में जो हमारा और एक वेबसाइट है वो है W W W dot CAREER MEDIA dot A I, उस पर भी जाकर के आप NEET PG से रिलेटेड जो भी डेटाज हैं वो डेटा आप उससे अवेल कर सकते हो। That's all for today guys, thank you so much, have a nice.